हेलो my dear students, उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। Socio Point चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, स्पेशली आज का वीडियो सेमेस्टर सिक्स वालों के लिए है जिनका अभी एग्ज़ाम चल रहा है और कुछ एग्ज़ाम्स होने वाले हैं, ठीक है। जितने भी lucknow_university और lucknow_university से एफिलिएटेड कॉलेजेस से बच्चे बिलोंग करते हैं उनके लिए ये वीडियो है। बच्चों, आप लोगों की एक बहुत बड़ी समस्या थी कि आप लोग ओल्ड syllabus फॉलो करें या न्यू syllabus फॉलो करें एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए। तो आज आप लोगों की ये समस्या मैं दूर करने जा रही हूँ। देखिए, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी एक नया syllabus लेकर के आई है उसके अकॉर्डिंग पढ़ाई कर रहे हैं। तो आपको ये मैं क्लियर कर दूँ कि आप लोगों का अगर बहुत एक लॉजिक के साथ आप लोगों के जितने भी BA में सब्जेक्ट्स हैं अगर वो मेजर माइनर में डिवाइडेड नहीं है तो इसका मतलब आप लोग ओल्ड स्टूडेंट हो, क्योंकि ठीक है, आप लोग ओल्ड स्टूडेंट का मतलब न्यू एजुकेशन पॉलिसी आपके एडमिशन होने के बाद आई है, जिनका न्यू एजुकेशन पॉलिसी आने के बाद एडमिशन हुआ है वो लोग नया syllabus फॉलो कर रहे हैं। लेकिन आप लोग न्यू एजुकेशन पॉलिसी से पहले से आप लोगों का एडमिशन हो चुका है और आप लोगों का मेजर माइनर भी डिवाइड नहीं हुआ है सब्जेक्ट्स का, तो इसका मतलब आप लोगों को पुराना syllabus पढ़ना है, ठीक है। और पुराना syllabus जो भी दिया हुआ है वो कंप्लीट होने के बाद न्यू एजुकेशन पॉलिसी वालों ने जितने भी नए टॉपिक्स ऐड किए हैं आप उनको पढ़ सकते हो, क्योंकि अगर एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आएँगे तो उन्हीं टॉपिक्स में से आएँगे, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को मैं क्लियर करना चाहती थी। तो आप लोगों को जो, अ, न्यू एजुकेशन पॉलिसी वाला syllabus है वो नहीं पढ़ना है, ओल्ड वाला पढ़ना है। sociology के जितने भी Students हैं अगर उनको, उनके पास ओल्ड वाला syllabus नहीं है तो मैं आप लोगों को उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहाँ से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा sociology के Students को मैं बता दूं कि आप लोगों का जो Paper 1 है उसका जो, अम, ओल्ड syllabus के अकॉर्डिंग मैं बता रही हूँ कि सारी वीडियोस आपके अवेलेबल हैं, ठीक है। playlist का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, सारे वीडियोस आप लोग वहाँ से अपने कवर कर सकते हो, सारे टॉपिक्स के वीडियोस, ठीक है। वहाँ से आप सारी, अ, पॉइंट्स कवर करके वहाँ से आप लोगों को एक अंदाज़ा लगेगा कि कैसे क्वेश्चंस आएंगे और वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवाए गए हैं, तो आप लोगों को वो पहले ज़रूर प्रिपेयर कर लेने चाहिए, ठीक है। इसके अलावा Paper 2 जो research का है वो बहुत ही जल्दी आप लोगों को उसका भी playlist मिल जाएगा, उसका लिंक भी मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो वो आप लोग बाद में चेक कर लीजिएगा। अभी Paper 1 का अवेलेबल है, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारे टॉपिक्स के MCQ तो हैं, साथ में Detailed videos भी हैं, उनकी playlist अलग बनी हुई है, तो उसका भी आप लोगों को मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, ठीक है।
और मैं अब तो आपको सलाह दूंगी कि अभी आप लोग डिटेल्ड वीडियोस ना ही पढ़ें, ठीक है, क्योंकि वो काफ़ी टाइम टेकिंग है, मे बी आप लोग कैच ना कर पाओ। अगर कैच कर ले रहे हो पॉइंट्स को तो अच्छी बात है, सुन लो, वरना आप लोगों को अभी ज़्यादा से ज़्यादा MCQs सॉल्व करने चाहिए, ठीक है। और लेकिन आप लोगों का जितना भी कॉन्सेप्ट बेस्ड टॉपिक्स होते हैं वो तो आपको क्लियर करने ही पड़ेंगे, तो उसके लिए आप लोग अलग-अलग वीडियोस प्रेफर, प्रेफर कर सकते हो, ठीक है। दोनों का लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, playlist में सारे ही वीडियोस हैं, आप लोग वहाँ से चेक कर सकते हो। Paper2 जो आपका research है, paper3 जो आपका urban_sociology है, वो सारा ही मैं आप लोगों को कवर करा दूंगी कुछ ही दिनों में, बहुत ही जल्दी एग्ज़ाम से पहले। तो उनका लिंक मैं आपको बता दूं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रहेगा, बाद में चेक कर लीजिएगा। और अगर आप लोगों के पास एग्ज़ाम थोड़ा लेट है और आप लोगों के पास डिटेल में पढ़ने का टाइम है तो बुक्स मैं आपको सलाह दूंगी कि बुक्स पढ़ के कॉन्सेप्ट अगर क्लियर कर रहे हो तो बहुत ही ज़्यादा माइंडफुल रीडिंग करिए, ठीक है। आप लोग क्या करिए, पहले MCQs देख लीजिए कि कैसे आते हैं, फिर आप जब बुक पढ़ोगे तो वहाँ से आप माइंडफुली कैसे रीड करोगे कि जब एक लाइन पढ़ा उसमें से अगर आपको कुछ इंपॉर्टेंट लग रहा है तो उसको आप ध्यान देते हुए पढ़ो कि हाँ इससे ऐसा क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। इस तरीके से आप लोग पढ़ाई करोगे तो आप लोगों का बहुत अच्छा प्रिपरेशन होगा। बाकी आप लोगों को अगर कुछ और पूछना है तो ज़रूर कमेंट करिए, कुछ और हेल्प चाहिए तो ज़रूर कमेंट करिए। जितना टाइम है मेरे पास उसके अकॉर्डिंग आप लोगों की मैं पूरी हेल्प करूँगी, ठीक है। एग्ज़ाम के लिए ऑल द वेरी बेस्ट।